गाँव कख च तुम्हार?
गाँव में सतपुली।
अरे भुला तू सतपुली छे तू गढ़वाली किले नहीं बोली दिन बता।
वो साथ वाले सब हिंदी बोल दी तो मिलवाल हिंदी बोल।
अरे लाटा जब सब गढ़वाली बोली तो सब गढ़वाली बोलन जरा अब बना छो।
जो कभी जिसका फ़ोन नहीं आया सबके मैसेज आए, जो मेरे को मेरे को ऐसे भी नहीं पता ये कौन है, उसका भी मैसेज आया मेरे को। कि कितनों ने तो स्टेटस देख के या स्टोरी देख के हैप्पी बर्थडे लिखा, पर मैंने उनको बताया कि ऐसे नहीं है भर्ती हो गया ये सो।
कौन सा ग्राउंड तुम्हें बेस्ट लगा, kotdwar वाला, बीजी वाला या लैंसडाउन वाला?
सबसे बेस्ट ग्राउंड है बीजी का, जो अब लड़कों की भर्ती होगी जहाँ, सबसे बेस्ट ग्राउंड है।
चीज़ तुम्हें कब पता चली कि ये एक कंपटीशन है, इसमें सबका नहीं होगा?
जब खुद तैयारी की, खुद इस फील्ड में उतरे, तब हमको पता चला कि इतना आसान नहीं है जितना हमने सोचा था।
अच्छा, जब रिटन एग्ज़ाम होता है जैसे अगले दिन, तो उस टाइम जब तुम बैठे रहते हो तो उस टाइम मन में होपलेस वाली फीलिंग आती है, क्या होगा कैसे होगा?
हाँ सर, होपलेस तो होता ही है, चाहे कितना भी पढ़ लो, पर होता ही है कि कैसा पेपर आएगा, क्या आएगा, हार्ड आएगा, टफ आएगा या इजी आएगा। फिर ये रहता है कि जब पेपर आ जाता है, देख लेते हैं हम, तो उसके बाद थोड़ा उस पर डील करना, तो हम इतना आप आपके मॉक टेस्ट दे के, पहले मुझे मेरे को लगता था कि फ़ौज में जाना सबसे आसान है, जब खुद तैयारी की तब पता चला कि ये कोई मतलब बच्चों का खेल नहीं है फ़ौज में जाना। रनिंग हो गई, उस बहुत सी दिक्कतें आती, पैर में इंजरी, सिन पेन हो गया, बहुत सी चीज़ें होती है। मतलब इतना जिस हिसाब से सोचते हैं लोग कि आसान है, बट आसान है नहीं जाना इतना।
जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आज हमारे साथ में है अज्जू रावत। सबसे पहले आपकी कौन सी भर्ती थी?
मेरी पाँचवीं।
अच्छा, इन पांच भर्तियों का एक्सपीरियंस बताओगे, कैसे कैसे कहाँ कहाँ थी ये भर्ती?
हाँ जी सर, पहले सबसे पहले जो अग्निवीर आई थी उसमें मैं रनिंग फेल हो गया था, जिसमें साढ़े चार सौ या तीन सौ के बैच बन रहे थे। उसके बाद दो भर्ती मेरी सेंटर की और शायद एक ओपन की थी जिसमें मेरा लिगामेंट इंजर था।
हम्म,
और चौथी भर्ती मैंने बीजी रुड़की की मारी थी टेक्निकल, उसमें मैं लास्ट मेरिट आउट रहा। और पांचवी भर्ती ओपन की निकाली थी अभी, जिसका फिजिकल है फरवरी में।
हम्म।
और लास्ट भर्ती उसके बाद ये सेंटर वाली जिसमें मैं अंदर हो गया।
अच्छा, brother relation father?
Father relation.
अच्छा, फादर। इतना मोटिवेशन कहाँ से आता है कि पैर का लिगामेंट खराब हो रखा है फिर वापस से दौड़ना, डॉक्टर ने मना तो किया होगा?
डॉक्टर ने बोला था कि अब एक महीने तक क्या बोलते हैं, बेड रेस्ट है, पैर हो गए हैं, जय हिंद।
बेड रेस्ट। हाँ।
तो मैंने कहा सर, मैंने तो कुछ उस टाइम बोला नहीं, मैंने कहा ठीक है। फिर मैंने यूट्यूब से खुद ही देखा, तीन दिन रेस्ट किया, फिर चौथे दिन से फिर ग्राउंड।
अच्छा, गाँव कख च तुम्हार?
गाँव में सतपुली।
अरे भुला तू सतपुली छे तू गढ़वाली किले नहीं बोली दिन बता।
वो साथ वाले सब हिंदी बोल दी तो मिलवाल हिंदी बोल।
अरे लाटा जब सब गढ़वाली बोली तो सब गढ़वाली बोलन जरा अब बना छो। चल तू इतका अच्छी फैमिली बटे च तिल कभी सोच नहीं कि कोर्स वोर्स कर दो?
नहीं, घर वाला बोलना अच्छा चाहे कि बीटेक कर लें, बट म्यार छा कि पहली बटे फौज में जान, घर वाला सब फौज में फैमिली बैकग्राउंड, तो मैं भी फौज के ही सर्व करूँ।
हम्म। अच्छा, फौजी के लिए कभी तिल सोचना हो एयरफोर्स हम चल जान, एनडीए चल जान?
एंड एक दिया छा मिले एक अटैम्प्ट, उस टाइम गाइडेंस का कमी था थोड़ा कि ये पता नहीं था कि वो एक बार टी ए का अटैम्प्ट भी होंगी, दो अटैम्प्ट टी ए के होते हैं, मेरे पास एक अटैम्प्ट था एन डी ए अच्छा।
अच्छा। अच्छा।
तो वहाँ में भी दो नंबर से रह गया था मैं।
अच्छा अच्छा।
तब बस ये था कि गाइडेंस का कमी था उस टाइम।
अच्छा, क्या डेली रूटीन हम क्या क्या रहे, अच्छा किस तरह से तूने तैयारी की?
मैंने अ, सुबह में चार बजे उठता था और चार से साढ़े चार तक ग्राउंड पहुंच जाना और फिर दोस्तों के साथ रनिंग वनिंग की, सात सात साढ़े सात तक ख़त्म हो जाती थी हमारी रनिंग वगैरह। उसके बाद ऐसी दोस्त मस्ती वगैरह, कभी नहाने चले जाना। उसके बाद दस बजे तक हम घर आते थे, उसके बाद coaching आते थे बारह बजे तक। उसके बाद यही दो बजे, दो तीन बजे अपना रिवाइज़ किया, उसके बाद शाम को फिर ग्राउंड, फिर यही रहता था रात को रिवाइज़ बस।
अच्छा, इस सफ़र में कितनी मुश्किलें आई?
मुश्किलें तो बहुत आई। पहले मुझे मेरे को लगता था कि फ़ौज में जाना सबसे आसान है, जब खुद तैयारी की तब पता चला कि ये कोई मतलब बच्चों का खेल नहीं है फ़ौज में जाना।
हाँ।
रनिंग हो गई, उस बहुत सी दिक्कतें आती, पैर में इंजरी, सिन पेन हो गया, बहुत सी चीज़ें होती है। मतलब इतना जिस हिसाब से सोचते हैं लोग कि आसान है, बट आसान है नहीं जाना इतना।
अच्छा, फिजिकल की जब तैयारी करते थे आप तो उस टाइम बॉडी पेन होना, शरीर में दर्द ऐसा होता था?
हाँ सर, ये तो होता ही होगा ही, जब इतना दौड़ोगे, चार चार घंटे हम ग्राउंड में देते थे तो शरीर में पेन तो जाहिर सी बात हो गई।
अच्छा, थोड़ा फिजिकल की बात कर लेते हैं, जो आपका ग्राउंड का एक्सपीरियंस है, जो चौथे राउंड का एक्सपीरियंस मैं जानना चाहूँगा कि जो लास्ट राउंड होता है उसको खींचने में कितनी ताकत लगती है?
बस सर ये होता है कि पहला राउंड खींच गया, दूसरा राउंड, उसके बाद मन करता है कि रुक जाए, बट ये रहता है कि अंदर से कि भागना है, पूरे चार राउंड कंप्लीट करने हैं।
हम्म। हम्म।
फिर ये रहता है कि अपने का होप नहीं छोड़ना, बस कि माइंड से नहीं हारना, मेन चीज़ होता है माइंड से हार गया बंदा तो रुक जाता है, माइंड से नहीं आ रहा तो पूरे चार चक्कर लग जाएंगे।
अच्छा। अच्छा, जब रिटन एग्ज़ाम होता है जैसे अगले दिन, तो उस टाइम जब तुम बैठे रहते हो तो उस टाइम मन में होपलेस वाली फीलिंग आती है, क्या होगा कैसे होगा?
हाँ। हाँ सर, होपलेस तो होता ही है, चाहे कितना भी पढ़ लो, पर होता ही है कि कैसा पेपर आएगा, क्या आएगा, हार्ड आएगा, टफ आएगा या इजी आएगा। फिर ये रहता है कि जब पेपर आ जाता है, देख लेते हैं हम, तो उसके बाद थोड़ा उस पर डील करना, तो हम इतना आप आपके मॉक टेस्ट दे के, जो हमने पहले भी जहाँ जिस सर से पढ़ा उनके मॉक टेस्ट दे के, तो हमें ये हो गया था कि बहुत से मतलब हमें हेल्प मिली इस चीज़ में कि कैसे डील करना है पेपर से।
अच्छा, इस बार का पेपर कैसा था?
पेपर इजी था, या हमारी पढ़ाई को हमने पढ़ हमने या तो इस लेवल का पढ़ लिया था इसलिए हमें इजी लग रहा था, या पेपर ही इजी था। अब वो तो
अच्छा, उस टाइम गोले वो करते हुए ऐसा नहीं लगा कि यार मुझे तो सब कुछ आ रहा है?
हाँ सर, ऐसे तो लगा कि मैंने जैसे वो बोल रहे थे कि पेपर मत खोलना, पर मैं पेपर खोल के देखा तो मैंने कहा जीके तो मेरे को जीके का था डर कि जीके कैसे आएगी, क्योंकि हमारा ये था कि पीसीएम बैकग्राउंड का हूँ, साइंस का मतलब ये था, कॉलेज में भी मेरी बीएससी है, पीसीएम तो ये था कि मेरे को मैथ्स और जीएस का नहीं था और रीजनिंग का कोई डर नहीं था, बस डर था तो किसका, जीके का।
हाँ। हम्म।
जीके कैसे आएगी, कहीं से भी आ सकती है जीके, तो ये है कि जितना पढ़ो उतना कम है।
अच्छा, जो तुमने चार पांच भर्तियां दी उसमें फेलियर मिले, सपोर्ट सबसे ज़्यादा किसने किया? कभी ऐसा किसी ने कहा होगा कि भाई तेरे बस का नहीं है फौज का इंटरव्यू?
नहीं, ऐसे तो बोला है बहुत ने, मतलब कि अब नाम नहीं लूँगा, बट बोला है कि बहुत बोलते थे कि तेरे बस का नहीं है, क्या कर रहा है, रिश्तेदार बोलते थे कि नहीं जा पाएगा, पर ये था अंदर होप था कि मैं करके दिखाऊंगा। तो इस चीज़ में मम्मी का बहुत सपोर्ट रहा है, घर वालों का, दीदी लोगों का, जीजा जी लोगों का, मतलब सबका ही फादर, सबका ही था सपोर्ट। पापा का तो ये था कि फौजी क्या है, कहीं और जा ले, ये चीज़ बोलते थे, बट मेरा था कि defence में जाना है, तो मैंने ये इसी
अच्छा, जब रिजल्ट आया तो सबसे पहले किसको बताया?
रिज़ल्ट आया तो सर उस टाइम तो ये ये था कि पहले मेरे को वो नहीं हुआ कि मेरा रोल नंबर यकीन नहीं हुआ।
यकीन।
पहले मैं दस मिनट देख रहा, देखते रहा अपना रोल नंबर कि आया नहीं आया। फिर सबसे पहले ये नहीं था कि घर वालों को बताना है, सबसे पहले था कि अपने जो साथ वाले बडीज़ हैं इन इनका देखते हैं रिज़ल्ट, जो हमारे साथ जिन्होंने दौड़ मारी। मेरे को ये था कि सबका हो जाना चाहिए था, तो सबको पूछा उस टाइम पे, सबका पूछा तो किसी अपने साथ वाले का नहीं हुआ या किसी का हो गया। फिर उनका ये था कि टेंशन थी थोड़ा। फिर आधे घंटे तक मैंने किसी को नहीं बताया। उसके बाद मैंने घर में कॉल किया, मम्मी लोगों को बताया, फिर तब सबको बताया, पापा लोगों को।
अच्छा, क्या बोला मम्मी ने उस टाइम?
मम्मी लोगों ने कुछ नहीं बोला, घर आ जा तब देखते। फिर घर में आया तब मम्मी लोग भी खुश थे, सब खुश थे।
अच्छा, कभी जैसे फेलियर मिला है तो फिर मम्मी को फ़ोन किया कि नहीं हुआ, तो उस टाइम मम्मी क्या कहती थी?
नहीं, ये था कि मम्मी तो कुछ नहीं बोलती, मम्मी बोलती थी आगे तैयारी करो हो जाएगा। बस मम्मी का सपोर्ट ये था कि मम्मी कुछ नहीं बोलती थी, भले पापा बोलते थे बट पापा भी भले के लिए बोलते थे कि क्योंकि पैसे खर्च हो रहे हैं तो हर चीज़ में बोल, वो घर वाले तो बोलते ही हैं।
हम्म। अच्छा, फरवरी में जैसे कई स्टूडेंट का फिजिकल है, उनके लिए क्या कहना चाहोगे?
बस ये बोलूँगा जिनका फिजिकल है अब तो रिटर्न हो गया है, तो पूरा ग्राउंड, पूरा टाइम ग्राउंड को दो जितना भी दे रहे हो डेडिकेशन के साथ।
हम्म।
जैसे ऐसे होता है कि कोई बच्चा ये होता है चार दिन ग्राउंड आया फिर घर पे बैठ गए, तो अगला देखता है कि ये नहीं कर रहा तो मैं भी नहीं करूँगा, पर ऐसा नहीं सोचना, अपना होप नहीं होप नहीं छोड़ना, पूरा डेडिकेशन से तैयारी करनी, सब हो जाता है।
अच्छा, ये चीज़ तुम्हें कब पता चली कि ये एक कंपटीशन है, इसमें सबका नहीं होगा?
जब खुद तैयारी की, खुद इस फील्ड में उतरे, तब हमको पता चला कि इतना आसान नहीं है जितना हमने सोचा था।
अच्छा, सबका हो जाता है या किसी किसी का ही होता है?
नहीं, किसी किसी का ही होता है। ये होता है कि मेहनत, मेहनत प्लस किस्मत भी होती है, बट ये होता है कि मेहनत ज़्यादा करो, किस्मत को हरा के जो आगे बढ़ता है उसको ही वो बोलते हैं कि।
तो आपने किस्मत की बात कही, तो इस बार तुम्हारी अच्छी किस्मत बोलूँ कि वैकेंसी ज़्यादा थी?
सर ऐसे बोलें इसमें तो वैकेंसी ठीक थी इस बार, बट ये था कि मेहनत भी उस हिसाब से थी।
अच्छा, मेहनत पूरी थी।
हाँ,
अच्छा चलो, मेहनत की बात कर ली, तो आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे?
मैंने फोर्टी एट क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे, सही फोर्टी सेवन।
और सही कितने थे? अच्छा, पढ़ाई आप किस तरीके से करते थे, कितने घंटे पढ़ते थे, सोशल मीडिया को कैसे हैंडल करते थे?
नहीं, ये था कि जब मैं पढ़ता था उस टाइम में मैं सोशल मीडिया को नहीं देखता था। जैसे कोई सवाल नहीं आया, आपकी वीडियो देख ली या किसी और चीज़ से देख लिया, मतलब उस टाइम पे पूरा पढ़ाई को ही वो दिया, मतलब टाइम दिया। और जैसे सोशल मीडिया का टाइम रहा तो उस टाइम सोशल मीडिया खूब चलाया, ऐसा नहीं था कि बंद किया होगा, मतलब ये था कि डिस्ट्रीब्यूशन है टाइम सबके लिए।
अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन थे। अच्छा कोई गेम जो आपको पसंद हो?
जैसे क्रिकेट पसंद था, टेंथ तक क्रिकेट खेला, उसके बाद यहाँ आया तो फिर छूट गया वो चीज़।
अच्छा और यहाँ के पबजी तो नहीं खेला?
नहीं खेला है, फ्री फायर खेला है मैंने।
अच्छा फ्री फायर मज़ा आता है उसे खेलने में?
नहीं आया बीच बीच में जब छोटे था उस टाइम पर, मतलब थोड़ा टेंथ इलेवेंथ में था उस टाइम तो थोड़ा क्रेज़ था उस चीज़ का, फिर धीरे धीरे आदत छूट गई कि हाँ अपने करियर पे फोकस करना है, तो हो गई ये चीज़।
अच्छा ऐसा ग्राउंड जहाँ आपने बहुत ज़्यादा दौड़ मारी हो?
सर वो तो अपना सबको ही पता है, केमिकल ग्राउंड।
अच्छा chemical ground Kotdwar. Chemical ground में आपकी मिनिमम टाइमिंग?
मिनिमम टाइम जो सबसे पहले भर्ती थी उस टाइम में मेरा टाइम था पाँच आठ, उसके बाद लिगामेंट में इंजरी आई, उसके बाद पाँच बीस के अराउंड मार देता था मैं टाइम।
अच्छा कभी तुमने फर्स्ट ग्रुप मारा है?
फर्स्ट ग्रुप मैंने बीजी में मारा है।
अच्छा बीजी में तुमने फर्स्ट ग्रुप मारा है। कौन सा ग्राउंड तुम्हें बेस्ट लगा, kotdwar वाला, बीजी वाला या लैंसडाउन वाला?
सबसे बेस्ट ग्राउंड है बीजी का, जो अब लड़कों की भर्ती होगी जहाँ, सबसे बेस्ट ग्राउंड है।
अच्छा सबसे बेस्ट। अच्छा गढ़वाल में क्या होता है चौथे राउंड में?
गढ़वाल में यहाँ सेंटर में तो ये होता है कि सांस फूलती क्योंकि हाई एल्टीट्यूड है, तो इसलिए सांस फूलनी तो जाहिर सी बात है।
हम्म,
अगर kotdwar के दो चक्कर और वहाँ का एक चक्कर बराबर है।
अच्छा आप अपने चार चक्कर कैसे मारते हो?
चार चक्कर ये रहता है कि अगर वो बंदे पे डिपेंड करता है, फर्स्ट बंदा कैसे खींच रहा है उसके हिसाब से। जैसे इस बार सेंटर में फर्स्ट बंदे ने पहले खींच ली थी तो मैंने थोड़ा अपना डाउन करके रखा था, मेरे को जगह मिली, मैं आगे तीसरे नंबर पे, पहले से तीसरे पे चल रहा था, लास्ट तक वही था।
अच्छा। हाँ।
फिर लास्ट में हाँ, लास्ट में एक दो बंदों ने काटा, पर वो, वो किस्मत बोले या जो भी था, सेकंड ग्रुप पड़ा मेरा।
हम्म, कैसे?
मतलब मेहनत पूरी थी, पर ये था कि फर्स्ट ग्रुप में उन्होंने दो बंदे लिए बस, तीसरे चौथे बंदे था मैं।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा मेडिकल तुम फिट थे, मेडिकल में कोई परेशानी?
नहीं, मेडिकल रेफर था मैं इस बार। यहाँ वैसे बीजी में तो मैं, मेरे को कोई इशू नहीं आया, पर यहाँ मैं रेफर हो गया था पैर पे, फिर वहाँ एम एच में फिट हो गया था।
हाँ, फिर? अच्छा अभी क्या क्या बोला घर वालों ने, या जब रिजल्ट लोगों को पता चला कि भाई अज्जू भर्ती हो गया है, क्या क्या रिएक्शन थे, कितने मैसेज आए, उन्होंने भी मैसेज किया जो मतलब कभी बात ही नहीं करते थे?
नहीं ऐसे तो हुआ कि जो कभी जिसका फ़ोन नहीं आया सबके मैसेज आए, जो मेरे को, मेरे को ऐसे भी नहीं पता ये कौन है, उसका भी मैसेज आया मेरे को। कि, कितनों ने तो स्टेटस देख के या स्टोरी देख के हैप्पी बर्थडे लिखा, पर मैंने उनको बताया कि ऐसे नहीं है भर्ती हो गया ये सो।
हाँ।
तब बहुत हो क्या है, जैसे कल शादी में गया तो शादी में भी बहुत मिले गाँव के, कोई अन-, अननोन भी मिले, उन्होंने बोला कि बधाई हो भर्ती हो गया ये वो।
अच्छा नौकरी लगने के बाद चेंजेस देखने के लिए मिला दो तीन दिन में ही?
हाँ सर थोड़ा मिलता है कि रिस्पेक्ट बढ़ जाती है, ये रहता है कि अब थोड़ा टेंशन फ्री हो जाता है कुछ टाइम के लिए बंदा, भले उसके बाद टेंशन है बट थोड़ा, थोड़ा टाइम के लिए टेंशन फ्री रहता है।
फौज की लाइफ बड़ी हार्ड है, कैसे करोगे सब मैनेज?
नहीं सर हो जाएगा, वो पहले से ही खून में ही फौज है तो क्या करे, हो जाएगा।
अच्छा ब्लड में वर्दी से प्यार है या देश सेवा करनी है?
सर वर्दी से प्यार है, देश सेवा भी करनी है, दोनों करना है।
अच्छा दोनों करनी है। चलो ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।